लौकी का नाम सुनते ही बच्चों का मुंह बन जाता है। बच्चे और कुछ बड़े भी लौकी खाना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन अगर आप इस तरह से लौकी बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी सब्जी बनेगी। लौकी को काट कर अच्छे से धो लेंगे एक दो बार। अब इसके लिए हमें सरसों का तेल लेना है। सरसों के तेल में lauki ki sabji बहुत अच्छी बनती है। अब इसके लिए दो से तीन चम्मच सरसों का तेल लें, गरम कर लें। जैसे ही तेल गरम हो जाए इसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे, जीरा, कलौंजी, मेथी, राई और साथ में डालना है सौंफ। ये पांच चीज़ें ज़रूर डालें, इससे सब्जी का फ्लेवर और टेस्ट बढ़ जाता है, तो इसे स्किप ना करें। जैसे ही ये भुन जाए ना, गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है। अब इसमें डाल देंगे लौकी। इस सब्जी को हम बिना लहसुन प्याज के बना रहे हैं और ना ही इसमें टमाटर डाल रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा टेस्टी सब्जी बनेगी। वीडियो में बने रहें। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए, लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। अब इसको मिक्स करने के बाद नमक डालेंगे, थोड़ा सा हल्दी डालेंगे, थोड़ा सा सब्जी मसाला और थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे। ये सब चीज़ें हमें ऊपर से डालनी है। अब सब्जी को मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम लो ही रखना है। जब हम लौकी डालते हैं ना तो इसमें से पानी निकलता है, पानी छोड़ता है। कम से कम इसे 10 मिनट तक ढक कर रखेंगे और बीच में एक बार चला लेंगे। 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं लौकी ने पानी छोड़ दिया है और लगभग आधा लौकी हमारा पक चुका है। सब्जी को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें डालना है थोड़ा सा लाल मिर्चा पाउडर, थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च, इससे कलर अच्छा आता है सब्जी का। चाट मसाला डाल रही हूँ मैं, अगर आपके पास चाट मसाला ना हो तो आमचूर पाउडर डालें और इसे अच्छे से मिक्स कर कर ढक कर पकाना है 15 से 20 मिनट तक। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है। इस स्टेज पर मैं नमक भी टेस्ट कर रही हूँ, अगर नमक कम लगे तो ऊपर से थोड़ा सा नमक डाल देंगे। साथ में मैंने डाला है थोड़ा सा सफ़ेद तिल, ये हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा आता है। थोड़ा थोड़ा इसे हमें अपने खाने में डालते रहना चाहिए। सब्जी में, पराठे में रोस्ट कर कर आप डाल सकते हैं, तो मैं बिना रोस्ट के ही डाल रही हूँ, ऐसे भी अच्छा लगता है। अब सब्जी को हमें 15 से 20 मिनट फिर से ढककर पकाना है और बीच बीच में इसे चलाते रहना है। देख सकते हैं सब्जी का कलर बहुत अच्छा आया है और सब्जी हमारी रेडी हो चुकी है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो आप लोग भी बिना लहसुन प्याज के इस सब्जी को ज़रूर बनाएं। अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आए, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं, फॉलो करें। Thank you for watching.